Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम रेन फॉरेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। हमने जो चैप्टर स्टार्ट किया है class 7th Geography का चैप्टर, चैप्टर है Human Environment Interactions। तो हम दो एरियाज पढ़ने वाले हैं, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल में। अब आप कहोगे सर हर वीडियो में तो यही बोल रहे हो, तो बताना पड़ता है ना। अब देखो क्या है, तो उसमें हम आगे क्या पढ़ेंगे, उसमें आगे हम ये पढ़ेंगे कि ट्रॉपिकल एरिया में अगर देखें तो अमेज़न बेसिन को समझ रहे हैं हम। मैंने आपको अमेज़न बेसिन की एक बेसिक आइडिया दे दी है कि कहां पे है, किस तरह से है, वहां का क्लाइमेट क्या है। अब जो अगला टॉपिक है आपकी बुक में, अगला टॉपिक क्या है आपकी बुक में, अगला टॉपिक है रेन फॉरेस्ट। तो इस टॉपिक को समझते हैं, ये टॉपिक क्या है। फाइन, देखिए अब इसमें सवाल है क्या आता है, इसे रेन फॉरेस्ट क्यों कहा जाता है, तो आप खुद आंसर बता सकते हो। अब इस पोजीशन में हो आप किस इस सवाल का जवाब आप दे सकते हो, लेकिन फिर भी समझ लो एक बार। मैंने आपको बताया था कि अर्थ है, चलो यहाँ पे साफ में थोड़ा, ये अर्थ है, ठीक है, ये इक्वेटर है, और कहीं ना कहीं अमेज़न बेसिन जो है तो इक्वेटर पे लाई करता है, इक्वेटोरियल रीजन पे आता है। बारिश ज्यादा होती है, अब बारिश होने के कारण वहां जंगल बनता है, तो ये जंगल सीधा किसके साथ जुड़ा हुआ है, बारिश के साथ में, तो इस कारण से रेन फॉरेस्ट कहा जाता है। रेन फॉरेस्ट की कैरेक्टरिस्टिक देखो तो अब अगर आप ये देखोगे, जुमानजी देखिए तुमने, तो उसमें क्या होता है, किस तरह से वो रेन फॉरेस्ट के बीच में से निकलते हैं, तो पूरा घना जंगल एकदम, ठीक है, घना जंगल, और वहां पे क्या होता है कि अंधेरा सा रहता है, इतना घना होता है कि सनलाइट भी नहीं पहुंच पाती। क्या होता है रेन फॉरेस्ट में यूजुअली बड़े बड़े पेड़ होते हैं, तो ये बड़े बड़े पेड़ क्या करते हैं, ऊपर कैनोपी कवर जो रहता है इनका, मतलब इस तरह से ढाक देते हैं सारी चीजों को, एकदम कवर कर लेते हैं कि सनलाइट जो है नीचे ग्राउंड तक पेनिट्रेट नहीं हो पाती है। तो यहाँ पे वेजिटेशन भी कैसा मिलेगा आपको, यहाँ पे पेड़ पौधे भी ऐसे मिलेंगे जो बिना सनलाइट के, मतलब बिना सनलाइट यानी कि कम सनलाइट के भी जो सर्वाइव कर पाए, ठीक है, डैम फॉरेस्ट होते हैं ये। क्लियर। अब देखो हैवी रेन्स होती है यहाँ पे, इस कारण से रेन फॉरेस्ट होता है, ठीक है। Thick forest due to dense roof created, ठीक है, और फॉरेस्ट जो होते हैं तो ऊपर से जो कवर, रूफ कवर बना है वो बहुत ज्यादा घना होता है। क्लियर, यही चीज देखने वाली थी। अब देखो क्या है, sunlight is not allowed to reach the ground, जो मैंने आपको समझाया, इस कारण से क्या होता है, therefore only shade tolerant vegetation. Shade tolerant मतलब क्या है कि ऐसा वेजिटेशन जो छांव को टॉलरेट कर सके। छांव को समझ रहे हो, जैसे मैं खड़ा हूं तो मेरी शेडो बन रही है, अब मेरी शेडो में अगर आप क्या कर पा रहे हो, अपने आप को टॉलरेट कर पा रहे हो कि हाँ ठीक है चलता है शेडो से, तो वो शेड टॉलरेंट होती है। क्लियर है। तो उस तरह से क्या होता है, shade, only shade tolerant vegetation may grow here. तो यहां पे जो वेजिटेशन ग्रो होने वाला है वो शेड टॉलरेंट होगा। Clear. Orchids, bromeliads grow as plant parasites. अब ये जो यहाँ पे पेड़ ग्रो होते हैं तो वो क्या होते हैं, प्लांट पैरासाइट्स की तरह ग्रो करते हैं। अब आप बोलोगे सनलाइट नहीं मिल रही है तो ये डिपेंडेंट, मतलब यहाँ के जो वेजिटेशन है वो ग्राउंड वेजिटेशन जो है खास करके वो कैसे ग्रो होगा, तो यहाँ पे क्या होता है कि अधिकतर प्लांट पैरासाइट्स रहते हैं। प्लांट पैरासाइट्स क्या रहते हैं वो समझा देता हूं। मतलब ऐसे पौधे जो क्या करते हैं, जो दूसरे पौधों से अपना न्यूट्रिएंट्स चुरा लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चोर पौधे पाए जाते हैं, तो एक तरह से जो क्या करते हैं, जो दूसरे पौधों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं वो उनसे अपना न्यूट्रिएंट एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, मतलब अपने सर्वाइवल के लिए उन्हें जो भी लगता है वो दूसरे पेड़ों से, दूसरे पौधों से एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा ऐसे भी कुछ पौधे होते हैं जो क्या है, जो इंसेक्ट्स को खा जाते हैं, तो उस तरह के सारे जो पेड़ रहते हैं वो plant parasites. Usually plant parasites जो रहते हैं तो वो प्लांट के ऊपर ही डिपेंडेंट रहते हैं, ठीक है। अब आगे अगर देखें हम और, तो देखो यहाँ पे क्या है, बर्ड्स सच एज टकेन्स, ठीक है, humming birds, bird of paradise are found. Bird of paradise पेड़ मतलब एक पौधा भी होता है, एक फ्लावर भी होता है और एक बर्ड भी होता है। ये देखो यहाँ पे, तो जैसे Orchids हो गया, bromeliads हो गया, क्लियर है। बर्ड ऑफ पैराडाइज ये है, क्लियर। देखो इससे बर्ड ऑफ पैराडाइज मतलब स्वर्ग का एक तरह से पक्षी कहा जाता है, बहुत सुंदर सा होता है, कलरफुल इसके क्या होते हैं, फेदर्स वगैरह सारी चीजें होती है। और फिर ये टोकन होता है, तो इस तरह से बड़ी चोंच वाले ये पक्षी पाए जाते हैं, क्लियर है। और क्या है, तो animals like monkeys, sloth, ant eating tapirs, ठीक है, are found here. Ant eating tapirs क्या होता है, तो इसकी लंबी सी ऐसी चोंच होती है ये, और ये जो चींटियां रहती ना, चींटियों का जो घर रहता है एक तरह से, तो उसमें जाता है और सारी चींटियों को खा जाता है, तो इस कारण से इसे एंट ईटिंग कहा जाता है, क्लियर। और क्या क्या जानवर, तो अब आपने देखा होगा जैसे अमेज़न बेसिन है, पानी है, नदी है, बहुत ज्यादा क्या है, सब कुछ डेंस वेजिटेशन है, तो यहाँ पे crocodiles, snakes, pythons are found here. Pythons में भी जैसे पाइथन बड़े बड़े अजगर होते हैं तो उसमें एनाकोंडा होता है, फिर बोआ कॉन्स्ट्रिक्टर, बोआ कॉन्स्ट्रिक्टर एक तरह से एक पालतू सांप होता है, जो जो क्या होता है, पालतू सांप यानी जिसके अंदर जहर नहीं होता है, लेकिन सांप तो सांप होता है, क्लियर। वो सारे जानवर यहाँ पे इन सारे सांपों की स्पीसीज पाई जाती है, तो एक तरह से बहुत डेंसली वेजिटेटेड, मतलब डेंस वेजिटेशन के कारण ये वाइल्ड लाइफ भी जो है यहाँ पे बहुत डाइवर्स होती है, बहुत रिच होती है। नेक्स्ट क्या है, several species of fishes including the flesh eating piranha, ठीक है। तो आपने इस पे मूवी देखी होगी, मुझे ऐसा लगता है बहुत सारे लोगों ने, ठीक है। तो पिराना फिश जो है वो यहाँ पे पाई जाती है। फ्लैश ईटिंग लिखा है इसके आगे, मतलब क्या है कि ये इतनी खतरनाक मछली होती है कि आप मछली खाने जाओगे आपको खा जाएगी, उस तरह की मछली होती है ये, क्लियर है। तो आ, ये सारे जानवर जो सारी वाइल्ड लाइफ है, जैसे जगुआर वगैरह जो होता है तो वो भी पाया जाता है यहाँ पे, क्लियर। तरह तरह के मंकी जो है तो उनकी बहुत सारी क्या होती है, अलग अलग स्पीशीज पाई जाती है। ये सारे जानवर हमें देखने को मिलते हैं। रेन फॉरेस्ट वाला जो टॉपिक था तो उसमें आपको वहां पे क्या है, वाइल्ड लाइफ के बारे में थोड़ा सा थोड़ा सा वेजिटेशन के बारे में बताया गया है, क्लियर है। तो अब हमारा जो चैप्टर है कौन सा, the tropical and sub tropical region में से हमने ट्रॉपिकल रीजन का बहुत कुछ देख लिया। अमेज़न बेसिन को लगभग लगभग हमने हर डायमेंशन हर डायमेंशन पे देखने की, पढ़ने की कोशिश की है और मैंने समझाया है। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या है देखिए, तो अब अगली इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि magnet brains में जैसे आपने क्लास 7 का ये Geography का लेक्चर देखा, तो Geography के साथ में सिविक्स, हिस्ट्री, तो आपकी एसएसटी कंप्लीट हो गई, लेकिन एसएसटी के अलावा यहाँ पे साइंस और मैथ्स भी है, इंग्लिश और हिंदी भी है। क्लास 7 ही नहीं, क्लास 4 से क्लास ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स, सारे सब्जेक्ट्स के चैप्टर्स, चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है। और सबसे मजेदार चीज, ये सारा सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, सारे video lectures free of cost available है। है ना मजेदार बात। आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स के साथ में शेयर करना है, उन्हें बताना है कि वो भी अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं magnet brains के साथ में, बड़ा मजा आएगा। फाइन, ये सारा सब कुछ हमने आपको बताया इस वीडियो लेक्चर में। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं।
Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.